आज हम आपको इन पहुमूल्य फसल के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। आईए जानते हैं काली हल्दी की खेती के बारे में। काली हल्दी की खेती किसान भाईयों को आर्थिक रूप से मजबूत करने में मिलका पत्थर साबित होगी। काली खल्दी की खेती से आप प्रती एकड़ 5 से 10 लाग रोप्य मात्र 10 महीने में कमा सकते हैं सामान या देखवार सामाने सिचाई, खरपतवार, नियंत्रन सामान य था दादी जैसी सामान निबातों के नियुजन और प्रबंदन को ध्यान में रख धर यदि आप इसकी खेटी एकर के चौते हिस्से में मात्र साओ किलो राइजोम से करते हैं तो आप अपने एक एकर राइजोम का उत्पादन अपने खेट से कर सकते हैं और पहले साल ही आप 4 लाक रुपे की बचत कर सकते हैं जब एक एकर से काली हल्दी का उत्पाधन लेते हैं तो आप पाएंगे कि आपको बहुत ही अच्छा लाब होवा है काली हल्दी के बाजार के लिए आप औशधिय खेति विकाष संस्थान से संपर्ख कर संस्थान के साथ जुड़कर खेति कर सकते हैं संस्थान के द्वारा राइजोम लगाने की विधी खाथ सिचायादी के प्रबंदन की संपून जानकारी दी जाती है संस्थान द्वारा आपके उत्पादन को पूरी गायरेंटी के साथ बाजार उपलब्द करवाया जाता है काली हल्दी का राइजोम लेने से पहले असली और नकली का अंतर अवश्य जान ले वरना फसल निकलने के बाद आपको पच्छताना भी पड़ सकता है इसलिए काली हल्दी के बीज राइजोम आप और शधिय खेती विकास संस्थान से ही लीजिए जिससे आपको बाजार के लिए भटकना न पड़े सभी किसान भाई काली हल्दी की खेती के बारे में विचार करें और योरिजनल प्लांटिंग मचीरियल के लिए और शधिय खेती विकास संस्थान से संपर्प करें हमारा नंबर है 6268536795 धन्यवाद किसान भाईयों आपके लिए एक खुश खबरी आप अपने खेती में एक नया अध्याई जोना चाहते हैं तो आपका स्वाकत है और शधिय खेती विकास संस्थान के किसान उत्पादक समोह में हमारी सेवाओं में उच्च गुनवत्ता के बीज, पौधे मार्ग दर्शन एवम अनुबंध आधारित बाजार शामिल है चिया कलोंजी, 6 महीने की फसलों में अश्वगंधा, अकरकरा, सफेद मूसली, मिल्क थिसल, पाशान भेद, 8 महीने की फसलों में काली हल्दी, कस्तूरी हल्दी, 18-20 महीने की फसलों में शतावरी, सर्पगंधा, अनंत मूल, कलिहारी, स्टीविया आधि की खेती कर सकते हैं झाल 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 झाल